नमस्कार सभी को, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel D study Guru ji में। तो फ्रेंड्स, अभी की वीडियो में आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट है आपकी पंद्रह बटा दो हज़ार उन्नीस भर्ती को लेकर, जो आपकी स्वास्थ्य विभाग की भर्ती है staff nurse की। तो आप सभी को पता है कि भाई staff nurse भर्ती पर court case हो चुका है और बहुत सारे साथी है हमारे जो घबराए हुए हैं कि अब क्या होगा, मेरा सिलेक्शन हो गया, क्या मैं बाहर हो जाऊँगा। तो देखिए उन सभी के लिए क्या कुछ अपडेट है इस केस को लेकर आप जानना चाहते हैं तो आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को लास्ट तक देखें। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं in the high court of Punjab and Haryana Chandigarh. यहाँ पे केस की अगर बात करें तो ये केस नंबर आपका देख सकते हैं, ठीक है, ये रजिस्ट्रेशन नंबर है। और इसके बाद में डेट ऑफ डिस्कशन की अगर बात करें तो यहाँ पर हुई थी अठारह पाँच दो हज़ार बाईस को। इसमें जो केस है वो Lovedeep Singh and others versus state of Haryana and others का ये केस है, ठीक है। इसमें हम बात करें तो आपके जो एडवोकेट कौन है तो मिस्टर रविंद्र सिंह डुल यहाँ पर एडवोकेट है, ठीक है। और हरियाणा की तरफ से एजी कौन है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पंकज है, जो कि यहाँ पर एजी है हरियाणा की तरफ से। तो ये भाई केस जो आपका staff nurse भर्ती पर है ये किस बात को लेकर है, तो सभी साथियों ने केस इस बात को लेकर किया है कि इसमें जो साथी है जिन्होंने सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के दो बार नंबर लिए हैं वो उस बात को लेकर इस भर्ती पर है वो केस किया गया है, ठीक है। तो यानी कि कोई भी साथी हो जो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर होते हैं वो केवल हरियाणा वासियों को मिलते हैं और वो सिर्फ कितनी बार मिलते हैं, वो सिर्फ एक बार मिलते हैं, एक कैंडिडेट को एक बार इसका बेनिफिट वो ले सकता है। लेकिन यहाँ पर जो HSC की जो भर्ती है staff nurse की, तो उसमें किसी कैंडिडेट ने जो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के दो बार बेनिफिट लिया है, यानी कि पहले से वो उसने नंबर ले रखे थे और दूसरी बार HSC की भर्ती में भी लिया है। यानी कि पहले वो पीजीआई staff nurse में उसने नंबर लेके जॉब मिली और दूसरी बार उन्होंने HSC के अंदर भी यहाँ पे जो है नंबर लेके जॉब मिल गई। तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को डाउट था कि इन्होंने ये नंबर दोबारा क्लेम किए हैं, तो उन बच्चों ने उनकी लिस्ट बनाकर HSC को दे दी है, ठीक है। तो उस बात को लेकर इस भर्ती पर यह केस था। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस भर्ती में आपकी एडवर्टाइजमेंट ये थी और यहाँ पे पोस्ट की अगर बात करें तो पंद्रह सौ चौरासी पोस्ट थी staff nurse की, ठीक है। यहाँ पे कैटेगरी की अगर बात करें तो आपकी कैटेगरी नंबर दस और कैटेगरी नंबर उन्नीस, इन दोनों को लेकर यहाँ पर केस है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे साफ साफ बताया गया है यहाँ पे कि जिन साथियों ने यहाँ पर दो बार नंबर लिए हैं यहाँ पे आपके, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर आप examination and scrutiny of document final result आपका, ठीक है, वाज डिक्लेयर ऑन दस चार दो हज़ार बाईस। A few of the candidate took the benefit twice whereas they were already working in PGI as staff nurse Q there, ठीक है, गिवनेस प्रेटनेसी वैलिड। यानी कि इसमें ये कहा गया है कि ऑलरेडी वो वर्तमान के अंदर पीजीआई के अंदर वर्क करते हैं और वहाँ पर भी उन्होंने पाँच नंबर लिए हैं सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के, और ठीक है। इसके बाद में या तो उन्होंने नो जॉब के लिए होंगे या फिर फादरलेस के लिए होंगे। और यहाँ पर भी उन्होंने जो अभी staff nurse भर्ती में भी उन्होंने सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर लिए हैं, यानी कि बेनिफिट लिया, यानी कि उन्होंने दो बार बेनिफिट लिया है, ठीक है, जो कि ये मान्य नहीं है, केवल एक बार ही मान्य है। तो इस बात को लेकर यहाँ पर केस कर दिया है। तो अब आपका जो पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने क्या कहा है इस भर्ती को लेकर, तो यहाँ पर देखिए आपकी फिर से जो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर की जांच की जाएगी staff nurse भर्ती में, ठीक है, और फिर से इसका जो रिजल्ट है वो दोबारा दिया जाएगा। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, let the needful be done with within six weeks, यानी कि जो पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने HSC को छः सप्ताह का टाइम दिया है, यानी कि बयालीस दिन का टाइम है वो दिया गया है। बयालीस दिन के अंदर आपके जो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर की जांच होगी, जो बच्चों ने लिस्ट दी है HSC को कि ये इन्हों ये फर्जी है, इन्होंने दोबारा नंबर लिया, उनकी जांच होगी। और दोस्तों साथ में हो सकता है आपकी भी जांच हो, लेकिन यहाँ पर जो बच्चा सेफ तरीके से सिलेक्टेड हुआ, जिन्होंने यहाँ पर सेफ तरीके से नंबर लिया, उनको घबराने की कोई बात नहीं है, आपका फाइनल में नाम रहेगा। केवल उन्हीं बच्चों को यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है जिन्होंने फैक तरीके से दो बार नंबर लिए हैं, ठीक है, जिन्होंने फैक तरीके से दो बार नंबर लिए हैं तो हो उन उनको दिक्कत आ सकती है। बाकी जो अन्य कैंडिडेट हैं उनको किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो बिल्कुल सेफ है, चाहे आपका रिजल्ट रिवाइज हो या ना हो। तो ये एक भाई लेटेस्ट अपडेट थी आप सभी के लिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को आप लाइक करना, कमेंट करना, ठीक है। आपका ये जो केस है ये आपका अरुण मोंगा है जज इसके, ठीक है। तो आगे की जैसे ही कोई अपडेट मिलती है तो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलेगी। आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही। Thank you. आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।